हेलो दोस्तों, अंजना के चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आइए दोस्तों, आज हम जानते हैं कि ज़मीन पर बैठकर भोजन करने के क्या-क्या फ़ायदे हैं। दोस्तों, ज़मीन पर बैठकर भोजन करने के अनेक फ़ायदे होते हैं। इसे एक प्रकार का योगासन भी कहा जा सकता है। जब हम भोजन करने के लिए अपने पैरों को मोड़कर ज़मीन पर बैठते हैं तो इस मुद्रा को पद्मासन की तरह देखा जाता है। दोस्तों, शास्त्रों में भी इसे स्वास्थ्य के लिए काफ़ी लाभप्रद बताया गया है। दोस्तों, डाइनिंग टेबल के मुकाबले ज़मीन पर पैर मोड़कर बैठने से हृदय को रक्त के बेहतर प्रसार का लाभ मिलता है। जब हम ज़मीन पर बैठकर भोजन ग्रहण करते हैं तो तंत्रिका तंत्र बेहतर ढंग से काम कर पा जाता है और सभी संकेतों को प्रभावी ढंग से प्रसारित करता है। दोस्तों, ऐसा करने से शरीर की मांसपेशियाँ मजबूत होती है, जिससे शरीर और कमर दर्द जैसी परेशानी कम होती है। दोस्तों, इससे एकाग्रता बढ़ती है, मानसिक तनाव दूर होता है और पाचन क्रिया दुरुस्त रहती है। दोस्तों, ज़मीन पर बैठकर पाथली मारने से शरीर को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है और शास्त्रों में भी इसका प्रमाण है कि ज़मीन पर बैठकर पूर्व दिशा की तरफ अगर खाना आप खाते हैं तो वो वास्तु के हिसाब से भी बहुत अच्छा है और हमारे शरीर के हिसाब से भी बहुत अच्छा है। लेकिन आधुनिक युग में डाइनिंग टेबल ने इसकी जगह ले ली, तो कभी-कभी आप ज़मीन पर बैठकर भी खाना खाएं, क्योंकि पाथली मारने से शरीर को बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। तो ये था दोस्तों कि ज़मीन पर खाना खाने से हमारे को क्या-क्या फ़ायदे हैं और हमारे को इससे क्या-क्या हमारे शरीर को फ़ायदे हैं। सबसे ज़्यादा तो हमारी कमर सीधी रहती है और हमारी कमर को ही सबसे ज़्यादा फ़ायदा होता है। खाना जब भी खाएं कमर को झुकाकर नहीं खाएं, कमर को बिल्कुल सीधा रखकर ही खाना खाएं और खाना जितना भी खाएं धीरे-धीरे छोटा-छोटा ग्रास करके खाएं और चबा-चबा के खाएं। कहते हैं दोस्तों कि जितना ही बार आप खाने को चबाते हैं उतनी ही जल्दी हमारा खाना पाचन तंत्र के अंदर बहुत जल्दी पच भी जाता है। और खाना खाने के दो तीन चार मिनट के बाद आप थोड़ा हल्की हल्की वॉक भी करें। ज़रूरी नहीं आप घर से बाहर ही जाएं, आप घर के अंदर भी टहल सकते हैं थोड़ा थोड़ा करके। तो ये था दोस्तों कि ज़मीन पर पाथली मारने से, बैठकर खाना खाने से आपके शरीर को क्या-क्या फ़ायदे मिलते हैं। तो आशा करती हूँ आप सबको पसंद आया होगा। तो please subscribe my channel. Thank you.